हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में Shobha silai aur Kala। आज का हम इस वीडियो में बताऊंगी आप सभी को जाली वाली ब्लाउज के बैक डिजाइन बनाना बहुत ही खूबसूरत। मेरी ये वीडियो पसंद है तो आप सभी को तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस कर ताकि कोई भी वीडियो में डाल डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच पाए।
तो ये हम चौकोर गला को कट कर रखे हैं, जो हम देखिए आपको खोल के दिखा रही हूँ। गला को हम चौकोर यहाँ से कटिंग कर रखी, फिर इसको दो फोल्ड करके यहाँ पे इसको हम डेढ़ इंची की चौड़ाई से जाली के लिए कपड़ा काटेंगे, डेढ़ इंची चौड़ाई। तो ये निशान लगा ली मैं सीधा इस तरह से, और फिर ये इस निशान को इस निशान से मिला देंगे इस तरफ और इसको कटिंग करके निकाल देंगे। आप यहाँ पे चाहे तो इसको घटा बढ़ा भी सकते हैं इसकी लंबाई। और ये हम ग्रीन कलर के कपड़ा लिए हैं, इसको इस तरीका से वेब में फोल्ड करके यहाँ से हमको जितनी पटिया लगेगी उतनी पटिया हम डेढ़ इंची के नाप नाप के यहाँ से कटिंग कर लूँगी। जितनी पटिया लगेगी उतनी पटिया हम यहाँ से निकाल लेंगे। पटिया को निकाल लेंगे और वीडियो को पूरा देखिएगा। पटिया को निकालने के बाद आपस में तिरछा रखते हुए सभी पटिया को ज्वाइंट लगा लेंगे। ज्वाइंट लगाने के बाद इसको ज्वाइंट जो है धागा से कट कर देंगे। अब ये ब्लाउज का कपड़ा लिए इसको किनारे से दो पॉइंट के अनुसार से पकड़ के सिलाई लगाएंगे और पाइपिंग वाली कपड़ा जो है सो अपने तरफ खींचेंगे, बल्कि ब्लाउज का नीचे वाला कपड़ा को नहीं खींचेंगे। और यहाँ पे चको कोने पर आके इसको इस तरह से घुमा के इसमें सिलाई लगाऊंगी और सिर्फ पाइपिंग वाले ही कपड़े को खींचे और पाइपिंग चढ़ा दी। अब यहाँ पे कोना पे कट लगाऊंगी ताकि पाइपिंग फोल्ड करते टाइम अच्छे से फोल्ड हो और फिनिशिंग आए। तो मैं कपड़े में कोल कट लगा दी और पाइपिंग के आगे की तरफ झुका दूंगी नाखून मार के, तो दोनों साइड से मैं झुका दी। अब इस तरीका से फोल्ड कर देंगे, पहली बार इस तरीका से, फिर दूसरी बार में इस तरीका से। और देखिए नीचे से कितना सफाई से आई। फिर से मैं बता रही हूँ, इस तरह से फोल्ड करके और इसको किनारे से सिलाई लगाऊंगी। पाइपिंग के ऊपर सिलाई नहीं जानी चाहिए, सिर्फ किनारे से सिलाई लगाऊंगी और पाइपिंग के संवारते हुए और आगे बढ़ते हुए पूरे में सिलाई लगा लूँगी पूरे पाइपिंग के ऊपर। और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड में बेल आइकन का बटन उसे प्रेस कर ले ताकि कोई भी वीडियो मैं डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। तो ये हम पूरे गले में पाइपिंग को चढ़ा दिए, इसको दो पॉइंट की दूरी से एक और सिलाई लगा दूंगी। वीडियो पूरा देखिए तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे। कहीं पे सीखने जाते तो अपना टाइम भी निकालना पड़ता है, पाँच मिनट सात मिनट के लिए वीडियो के लिए स्किप नहीं कीजिए, पूरा वीडियो देखिए।
तो ये हम फिर यहाँ पे दो इंची चौड़ी में एक पट्टी ली हूँ कपड़ा के, जो ब्लाउज का कलर का है उसी कलर का आप दूसरे कलर में भी यहाँ पे बना सकते हैं। और यहाँ पे किनारी से हम यहाँ पे सिलाई लगा दूँगी इसको। सिलाई लगाने के बाद इसको हम पलट देंगे। तो ये हम एक तार लिए उससे हम पलट दिए इसको। अब पलटने के बाद इसको हम मशीन के ही कोरी में यहाँ पे देखिए, ये जो कपड़ा मैं यहाँ से काट के जो निकाली हूँ सो मैं बता रही हूँ, हवा भी बहुत तेज चल रही है। तो यहाँ से हम काट के निकाल दिए इसको। देखिए चौड़ाई है डेढ़ इंची है, तो यहाँ पे हम दो इंची का फीता इसको कटिंग करूँगी। दो दो इंच के टुकड़ा को कटिंग करूँगी, दो दो इंच पे निशान लगा के इस तरह से हम पूरे ये जो डोरी है इसको हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे कुछ चौड़ा फीता बनाई हूँ ताकि यहाँ पे जो चुनट वाली जो जाली जो बनाऊंगी तो चौड़ा फीता में अच्छा दिखता है, पतला फीतला में फीता में नहीं अच्छा दिखता है। तो पूरे को हम कट कर लिए। अब यहाँ पे हम एक पेपर कटिंग कर लिए हैं, पेपर पे रख के पहले इसको हम सिलाई लगा लेंगे। सभी को एक के बाद एक, एक के बाद एक को रखते हुए यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगा दूंगी। फिनिशिंग से सभी टुकड़े को इस पे डाल के मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इस तरफ से एक और सिलाई लगा दीजिए, लगा देंगे ताकि सभी पीसेस जो है एक समान एडजस्ट हो जाएगा। एक्स्ट्रा है इसको काट के निकाल देंगे। अब निकाल देंगे यहाँ से काट के। अब इसके किनारे पे हम ये पाइपिंग वाली कपड़ा लिए हैं, इसको दो फोल्ड करके किनारे से इस पर सिलाई लगा दूंगी। सिलाई लगा दूंगी और इसको जो आगे को जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा तो काट के निकालेंगे, नहीं तो नहीं, इसको भी आगे की तरफ झुका देंगे। इसको झुकाने के बाद फिर यहाँ पे पाइपिंग बना के सिलाई लगा दूंगी और सिलाई की पाइपिंग के ऊपर नहीं जानी चाहिए, मैं बार बार कहती हूँ सिलाई पाइपिंग के ऊपर जाएगी तो अच्छी नहीं दिखेगी। अब ये ब्लाउज का कपड़ा को लेके यहाँ पे अंदर इस तरह से सेट करके यहाँ पे पिन अप कर देती हूँ। पिन अप कर देने से इधर उधर खिसकेगा नहीं और अच्छा से सेट भी हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे मैं टाँका भर दी हूँ पहले स्टार्टिंग में, ताकि खुलेगा नहीं जल्दी और अच्छा से फिनिशिंग पक्का भी हो जाएगा। तो दोनों तरफ से टाँका भर दिए हैं। अब यहाँ पे पेपर को देखिए, एकदम इजली पेपर निकल गई, बहुत अच्छा से निकाल दिए। और यहाँ पे मैं एक मैं छोटी सुई ली हूँ, उसमें दो लेयर धागा डाल ली हूँ और मोती ले ली हूँ। अब देखिए यहाँ पे हम मोती अटैच करके आपको दिखाते हैं। इस तरह से मोती को अटैच कर देंगे। मेरा क्या, मेरा एक और वीडियो चैनल चलता है शोभा विलेज ब्लॉग वीडियो, जिस पे मैं खाना बना, बनाने को सिखाती हूँ। वो यदि वहाँ से भी खाना बनाने को सीखना चाहते हैं तो वहाँ से शोभा विलेज ब्लॉग वीडियो को सब्सक्राइब करके सर्च करके वहाँ से भी जाके आप सीख सकते हैं। तो इसी तरह से पूरे में हम मोतिया को लगा लेंगे और देखिए जी कितने, किस तरह से मैं मोती को अटैच कर रही हूँ। इसी तरीका से मोती को पूरे जितना जो जाली बना रखी हूँ वो सभी में हम मोती को अटैच कर लेंगे। और उम्मीद करती हूँ जो वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा और सीख पाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। यदि ये चौड़ी फीता नहीं निकालते तो इतना खूबसूरत नहीं लगता। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए thank you.